Dysfunctional family, toxic family, abusive family, ये फैमिली नहीं है, ये डिस्टेंट फैमिली है। इसे आप परिवार मत समझो। ये एक ऐसा रिसोर्स है जिसका इस्तेमाल करके आपको आगे बढ़ना है, अपनी राह बनानी है, इंडिपेंडेंट बनना है। ये सोर्स ऑफ लव तो बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों, आज मेरे पास क्वेश्चन आया है। एक लड़की की मदर बहुत ही अब्यूसिव है, मारपीट करती है, गंदी गंदी बातें बोलती हैं, गालियां देती हैं, ऐसे शब्द बोलती हैं जो मैं कह भी नहीं सकता। उस लड़की को बदसूरत होने का एहसास दिलाती हैं, दिन रात ताने मारती हैं, अपने जीवन की सारी फ्रस्ट्रेशन उस पर उतारती हैं। धीरे धीरे ये लड़की उनसे दूर होने लगी, जो उसके लिए बहुत ही अच्छा है, उसकी लाइफ के लिए, ग्रोथ के लिए, मेंटल ग्रोथ के लिए, आइडेंटिटी के लिए बहुत ही अच्छा है। लेकिन उनसे दूर होकर वो अकेली पड़ गई है, उसका कोई दोस्त नहीं है, कोई इमोशनल वेंट नहीं है, कोई इंसान नहीं है जिससे वो अपनी मन की बातें बोले। तो अब वो कंफ्यूज्ड है, परेशान है, सेल्फ एस्टीम बहुत लो है, आत्मसम्मान बहुत कम है, जीवन को समझ नहीं पा रही, अपनी कंडीशन को समझ नहीं पा रही, उनके साथ भी नहीं रह पा रही, उनसे दूर भी नहीं हो पा रही। इसमें चार इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अपने बारे में कंफ्यूजन, मैं कौन हूं, मेरा जीवन क्या है, लो सेल्फ एस्टीम, आत्मसम्मान की कमी होना, सेंस ऑफ आइडेंटिटी ना होना, अपने लुक्स को लेके बहुत कॉन्शियस होना, अपने आप को बदसूरत समझना, और ऐसे माता-पिता के होते हुए या उनसे थोड़ा सा दूर होकर अकेला महसूस करना, लोनली फील करना। आप अपने जीवन को लेकर पता है कंफ्यूज्ड क्यों? क्योंकि आपकी आइडेंटिटी नहीं बन पाई, एक पर्सनैलिटी नहीं बन पाई, जहां इंसान खुद से प्यार करता है, खुद को वैल्यू करता है, लोग उसे वैल्यू करते हैं, वो अपने आप को कुछ समझता है। आपको हमेशा डिग्रेड किया गया, ताने दिए गए, बदसूरत बताया गया, नाकाबिल बताया गया, इसलिए आज आप अपने आप को कुछ नहीं समझती। आज आपको लगता है कि लाइफ, जीवन ऐसा ही है, खराब ही है, गंदा ही होता है, नॉर्मल जीवन क्या है आपको पता ही नहीं है। और उसके अलावा आपके मन में डर बैठ गया होगा लोगों को लेकर, परिस्थितियों को लेकर, छोटी से छोटी चीज को लेकर। तो सबसे पहला स्टेप जो मैंने पहले भी बोला है, ऐसे इंसान से जो आपको इमोशनली अब्यूज कर रहा है, मार रहा है, गालियां दे रहा है, जलील कर रहा है, डिस्टेंस बनाना आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जितना उसके पास रहते रहोगे आपकी पर्सनैलिटी लॉन्ग टर्म में उतनी ही खराब होती चली जाएगी। एक डिप्रेस्ड एडल्ट बनोगे आप, जिसको जीवन बुरा ही लगता है, छोटी-छोटी बातों पर डरता है, लोगों से डरता है, अपने आप को कुछ नहीं समझता, लोगों से बात नहीं कर पाता। आपको ऐसा एडल्ट बिल्कुल भी नहीं बनना है। तो ऐसे इंसान से थोड़ा दूरी बनाना बहुत जरूरी है। वो आपकी रिसोर्स है, सोर्स ऑफ इमोशन नहीं है। वो इस लायक नहीं है कि आप उसे प्यार करो, उससे जुड़े रहो। तो थोड़ी-थोड़ी दूरी प्यार से, उसको भनक भी ना पड़े, ताकि वो आपका और शोषण ना करे। थोड़ा सा इंडिफरेंट हो जाओ, सिर्फ जरूरी वाली बातें करो, कम से कम बातें करो। कोई गैर जरूरी इमोशनल बात करनी नहीं, कोई मन की बात शेयर नहीं करनी, कम से कम बात करो और अपनी लाइफ पर ध्यान दो। इनसे डिटैच होना आपके लिए बहुत जरूरी है, आपकी आइडेंटिटी बनने के लिए बहुत जरूरी है। आज आपको बहुत परेशानी होगी, पहले ही परेशान थी, अब अकेली भी पड़ गई, लेकिन जो बेनिफिट्स इस इंसान से दूर होकर आपको मिल रहे हैं ना, वो बहुत बड़े हैं। ये परेशानी उसके आगे कुछ भी नहीं है। तो अपनी वेलबींग के लिए, अपने भविष्य के लिए आपको एक कड़ा फैसला लेना है, उनसे दूरी बनानी है, चाहे उसके शॉर्ट टर्म कॉन्सिक्वेंसेस आज जो उसके प्रभाव है आपको भुगतने पड़े। इसके अलावा आपके मन में कुछ बातें बैठ गई हैं, मैं नाकाबिल हूं, मैं बदसूरत हूं, मेरे जीवन की कोई कीमत नहीं है, मेरा जन्म शोषण होने के लिए ही बना है, ये जिंदगी बेकार है। ये बातें आपके दिमाग में, मन में छप गई हैं, जिसके लिए जिम्मेदार वो इंसान है जिसने आपको पैदा तो किया लेकिन माता या पिता नहीं बन पाए। कोई बात नहीं, गलत बातें छप गई हैं तो आप खुद अब अच्छी बातें छापोगी। ये जो आपका अंतर्मन है, आपका सबकॉन्शियस है, इसको आपने मैनेज करना है और आप भली भांति इसे बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हो। पिछले कुछ सालों में गलत बातें सुन सुन के इसको यकीन हो गया है कि इसका जीवन गलत है, आपका जीवन गलत है। अब आपको इसको यकीन दिलाना है कि ऐसा नहीं है। तो कुछ बातें बोलूंगा अपने आप से, बार-बार ये बातें बोलना, कॉन्फिडेंस के साथ बोलना, दृढ़ता के साथ बोलना, मैं एक अच्छा जीवन जीने के योग्य हूं, I deserve a good life. ये जो मेरे साथ हो रहा है ये नॉर्मल नहीं, ये एबनॉर्मल है, ये गलत है, ये मेरा जीवन नहीं है। मेरा जीवन सही है, अच्छा है, वहां मुझे चल के जाना है, मेरा जीवन वैसा ही होगा, ऐसा नहीं रहेगा। ये इंसान गलत है, मेरा जीवन गलत नहीं है। मेरा जीवन अनमोल है, इस दुनिया में मेरी बहुत वैल्यू है, मुझे अपनी वैल्यू बनानी है, मेरी वैल्यू बन जाएगी, मैं एक योग्य इंसान हूं। आज मेरे साथ बुरा हो रहा है, कल मेरे साथ बहुत अच्छा भी होगा, मुझे दोस्त भी मिलेंगे, परिवार भी मिलेगा, सक्सेस भी मिलेगी, इंडिपेंडेंस भी मिलेगी। वही मेरा भविष्य है, वही मेरा सच है, ये मेरा सच नहीं है। एक इंसान सिर्फ अपने लुक से नहीं बनता, जैसा वो दिखता है वैसा नहीं होता। इंसान के अंदर बहुत सारे गुण होते हैं जिनसे उनकी आइडेंटिटी बनती है। मुझे उन पर ध्यान देना है। मेरे लुक्स जैसे भी हैं मेरे अपने हैं, मैं उनसे खुश हूं, मैं उनसे प्राउड हूं।
जिसको पसंद आए वो मेरे पास आए, ना पसंद आए मुझसे दूर रहे। अपने आप से ये बातें बार बार आपको कहनी है, एक बार दो बार नहीं, रोज कहनी है, कॉन्फिडेंस के साथ कहनी है। और ये काम आपने जरूर करना ही करना है। समय लगेगा, वो जो पुरानी बातें छपी हुई हैं उनके ऊपर ठप्पे लगाने में, उनको मिटा के उनके ऊपर लिखने में, लेकिन लिखा जाएगा। इससे आपकी जो एनर्जी है ना, जो इस समय बिखरी पड़ी है, कंफ्यूजन में बिखरी पड़ी है, नेगेटिविटी में बिखरी पड़ी है, रिग्रेशन में बिखरी पड़ी है, उसको चैनलाइज करना है, सही रास्ते पर लेके आना है, पॉजिटिविटी की तरफ लेके आना है। ये बातें खुद से कह के। एक जरूरी बात समझो कि कोई भी इंसान ना अपनी लुक से नहीं बनता, जैसा वो दिखता है वो नहीं होता। एक इंसान बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, उसमें बहुत सारी चीजें होती हैं, फैक्टर्स होते हैं, एस्पेक्ट्स होते हैं, जिनसे वो इंसान बनता है, उसकी आइडेंटिटी बनती है, पर्सनैलिटी बनती है। जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है उसका कैरेक्टर। वो अपनी वैल्यूज के साथ खड़ा है, कमिटमेंट्स के साथ खड़ा है, कितना स्ट्रांग है, उसकी एम्पैथी, वो दूसरों से कितना कनेक्ट कर पाता है, दूसरों के पर्सपेक्टिव से सोच पाता है नहीं सोच पाता, दूसरों को समझ पाता है नहीं समझ पाता, उसके अंदर कितना ज्ञान है, सामाजिक ज्ञान, टेक्निकल नॉलेज, हर तरीके का ज्ञान कितना है, कितना ज्ञानी वो इंसान है, उसका एक्सपीरियंस, जो जीवन में सक्सेस का, फेलियर का, लोगों का उसे एक्सपीरियंस मिलता है, मैच्योरिटी आती है, विजडम आती है, वो उसकी ऑनेस्टी, उसका वैल्यू सिस्टम, वो कितना सच्चा है, कितना अपने वादों के साथ खड़ा रहता है, वो कितना स्ट्रांग है, कमजोर के साथ खड़ा है, लोगों की मदद कर रहा है, अपने साथ खड़ा है, हार नहीं मान रहा, अन्याय नहीं सह रहा, उसके इमोशंस, उसके भाव, वो इमोशंस का इस्तेमाल कैसे करता है, कितना इमोशनल है, दूसरों के इमोशंस की कदर करता है, अपने इमोशंस की कदर कर रहा है। ये बहुत सारी चीजें मिलाकर एक इंसान की आइडेंटिटी बनती है। इसमें लुक्स का कोई स्थान नहीं है। लुक्स तो सिर्फ एक यूनिक आइडेंटिफायर है। हर इंसान अलग दिखता है तभी पहचाना जाता है। तो जैसे आपका नाम है वैसे ही आपके लुक्स है। तो आपको इन एस्पेक्ट्स पे काम करना है जो मैंने अभी आपको बताया है, और ये कमिटमेंट से, मेहनत से, उसूलों से ही बनेंगे। और जब आप इनको डेवलप करोगे आपकी बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी बनेगी, लोग आपको पसंद करेंगे, आपको वैल्यू करेंगे, आपके साथ खड़े होंगे, दोस्त भी बनेंगे, खुद के बारे में भी अच्छा महसूस करोगे। इन सब चीजों पर ध्यान लगाओ और अपनी एक मजबूत, सशक्त, इंडिपेंडेंट पर्सनैलिटी बनाओ। ये आपका टारगेट है, यही आपका विजन भी है। अब बात करता हूं अकेलेपन की। जो टॉक्सिक लोग हैं वो आपको साथ तो देते हैं, लेकिन उस साथ के बदले आपके जीवन को झंझोड़ देते हैं, आपको डिप्रेशन में ले जाते हैं, स्ट्रेस में ले जाते हैं, आपको बर्बाद कर देते हैं। सिर्फ एक साथ के बदले वो आपको खत्म कर देते हैं। ऐसा साथ ना मिले, ऐसे साथ से जितना दूर रहे उतना अच्छा है। अब आपकी जो इमोशनल नीड्स हैं, आप उनको कैसे फुलफिल करोगे? सबसे पहली बात, खुद से बोलो कि ये समय टेम्परेरी है, मैं पूरे जीवन अकेले नहीं रहने वाली हूं। बहुत सारे लोग मिलेंगे, रिश्ते बनेंगे, दोस्त बनेंगे, वो मेरा भविष्य है, ये मेरा भविष्य नहीं है। ये मेरा आज है, मुझे इसको सही करके अपने सही सच्चे भविष्य पर जाना है और मैं जाऊंगी। तो सबसे पहले इस मोमेंट का, इस अकेलेपन का टेम्परेरी होने का एहसास करो। इसके अलावा आपके घर के बाहर आसपास कुछ जानवर होंगे, जैसे अमूमन घरों के पास कुत्ते मिल जाते हैं, या कई बार गायें होती हैं, बिल्ली होती है। इन जीव जंतुओं से दोस्ती करो। बहुत मुश्किल काम नहीं है, ये प्यार के भूखे होते हैं। थोड़ा सा समय दो, प्यार दो, इनसे रिश्ता बनाओ, इनके साथ समय बिता के भी आपकी इमोशनल नीड्स पूरी होंगी। इसके अलावा ऊपर वाले से, भगवान से अपना रिश्ता बनाओ। मंदिर जाया करो, मन में भगवान को बसाओ, भगवान से बातें किया करो। वही आपके रचयिता है, आपके जीवन की जिम्मेदारी उन पर है, उनसे सारी चीजें डिस्कस करो, सब कुछ उन पर सौंप दो, उनको बोल दो मैं सिर्फ कर्म करती रहूंगी, बाकी सब आप देख लेना। दिल की बातें उनसे शेयर करा करो। इसके अलावा खुद को अपना दोस्त बनाओ, अपने आप से अपनी बातें शेयर करो, अपने आप से प्लान्स बनाओ, अपने आप को बताओ कि कैसे मैंने अपने भविष्य को सही करना है। अपने आप से अपने दुखड़े रहो कि मेरे साथ गलत हुआ है, मैं इसको सही करूंगी। अपने लिए सपने संजो, विजन बनाओ, और धीरे-धीरे आपके दोस्त भी बन जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आज दोस्त नहीं है तो कल भी दोस्त नहीं होंगे, समय के साथ आपके दोस्त भी बन जाएंगे, इमोशनल नीड्स आपकी फुलफिल हो जाएंगी। वो इस समय प्रायोरिटी नहीं है, ये टेम्परेरी फेज है। प्रायोरिटी है अपना रास्ता बनाना, राह बनाना, इंडिपेंडेंट बनना, ऐसे रिश्तों से मुक्ति पाना और अपनी आइडेंटिटी बनाना, पर्सनैलिटी बनाना। टारगेट आपका वो है, विजन आपका वो है। ये अकेलेपन की परेशानी को कैसे हल करना है मैंने आपको बता दिया, पूरी तरह हल नहीं होगी ना, इसको भी पूरी तरीके से हल करना है। ध्यान अपने विजन पर बनाओ, सारी एनर्जी अपने विजन पर चैनलाइज करो, जिसके लिए आपको पढ़ाई करनी है, ज्यादा से ज्यादा स्किल्स एक्वायर करने हैं, अच्छी किताबें पढ़ो, महापुरुषों की जीवनियां पढ़ो, अपने आप को उनसे कनेक्ट करो, मुझे ऐसा बनना है। ज्ञानवर्धक किताबें पढ़ो, स्पिरिचुअलिटी के बारे में पढ़ो, ताकि इमीडिएट वर्ल्ड की परेशानियों से थोड़ा सा डिटैच हो जाओ।
इसके साथ साथ अपने शरीर का ध्यान रखो, मेंटल वेलबींग का ध्यान रखो, रोज प्राणायाम करा करो, एक्सरसाइज करा करो, जॉगिंग करा करो, शरीर में भी मजबूती आएगी, एनर्जी भी बढ़ेगी, अच्छा भी लगेगा। पूरे दिन का एक रूटीन सेट करो। ये बात मैं हमेशा कहता हूं, एक रूटीन सेट करके चलो, सारी अच्छी चीजें डालो उसमें, पढ़ाई भी है उसमें, स्किल्स भी है उसमें, किताबें भी है उसमें, एक्सरसाइज भी है उसमें, मंदिर भी है उसमें। बहुत ही बढ़िया स्केड्यूल बनाओ और अगले कुछ साल तक इस स्केड्यूल को जीना है, जब तक आपकी एक अच्छी आइडेंटिटी नहीं बन जाती, पर्सनैलिटी नहीं बन जाती, इंडिपेंडेंट आप नहीं बन जाते। Be a girl on mission या be a boy on mission. जिस दिन आपने मिशन पकड़ लिया ना अपने जीवन को सही करने का, सौ परेशानियां भी आ जाए वो आपको चुभेंगी नहीं, आप निरंतर आगे बढ़ते रहोगे, सारी एनर्जी चैनलाइज्ड होगी, वही आपको करना है। इसके अलावा हर रात को सोने से पहले जब आपको नींद आने वाली हो, भगवान से बात करो, उनसे बोलो कि मैं अपने जीवन को सही करने के लिए बहुत मेहनत कर रही हूं, कोशिश कर रही हूं और मेरा जीवन सही हो भी जाएगा, मुझे पूरा भरोसा है अपने ऊपर और आप पर। आज मेरी स्ट्रगल है, आज मेरा संघर्ष है, कल मेरा भविष्य अच्छा ही होने वाला है। अपने आप को भरोसा दो, कॉन्फिडेंस दो, फिर सो। बस इतना ही कहना। Thank you and all the best.